हम आज रिव्यू करेंगे ओकला बर्ड सेंचुरी का किस टाइप का क्राउड यहां आता है कैसे यहां पहुचना है और टिकट चार्जिस क्या है ओकला बर्ड सेंचुरी नोईडा में लोकेटिड है और यहां आने के लिए आपको ओकला बर्ड सेंचुरी मेट्रो स्टेशन का फ्लाई ओवर ब्रिज क्रोस करना है उसके बाद आपको राइट साइड चलना है ना लेके पैरलल में और कुछी देर में राइट साइड में आपकी ओकला बर्ड सेंचुरी आ जाएगी यहां कोई कार पार्किंग नहीं है तो आप मेट्रो या टेक्सी से ही आएं टिकट की बात की जाए तो पर परसं 30 रुपे की टिकट कटवानी पड़ती है और अगर आप किसी भी टाइप का कैमरा लेके आ रहे हैं चाहिए स्टिल्स हो या वीडियो लार्ज हो या स्मॉल आपको सीधे सीधे 500 रुपे की एडिशनल टिकट लेनी पड़ेगी जो की बहुत ही एक्सपेंसिव है बट टोटली वर्थ इट है अगर आप यहां फर्स टाइम आ रहे हैं कैमरा टिकट के साथ आप ट्राइपोर्ड भी अंदर ले जा सकते हैं ओकला बर्ड सेंचुरी दिल्ली उत्तर प्रदेश के बॉर्डर पे लोकेटिड है और यहां पे आपको लगबग 300 स्पीशीज और बर्ड देखने को मिलेंगी 1990 में गोवर्मेंट ओफ उत्तर प्रदेश ने साड़े तीन स्क्वेर किलोमेटर का एरिया यमुना रिवर पर डेजिगनेट किया था बर्ड सेंचुरी के लिए अंडर दा वाइड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 ये बर्ड सेंचुरी ऐसी जगह पे लोकेटिड है जहां यमुना नदी एंटर करती है उत्तर प्रदेश में दिल्ली से निकलने के बाद पिछले कुछ सालों में पोल्यूशन की वज़े से बर्ड काउंट काफी ड्रस्टिकली रिड्यूस हो गया है इसी कारण नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने ओर्डर किया था नोईडा अथोरोटी को कि किसी भी तरह का प्राइवेट कंस्रक्शन सेंचुरी के 10 किलोमेट के रेडियस में ना हो ओकला की 300 स्पीशीज और बर्ड में कुछ क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीशीज और वल्चर्स भी शामिल हैं अगर आपका लग अच्छा है तो सारा स्क्रेन भी देखने को मिल सकता है ओकला बर्ड सेंचुरी को कंपेर करें सूरजपूर सेंचुरी से तो ओकला में 3 बर्ड जादा हैं और सूरजपूर में डग की स्पीशीज जादा देखने को मिलती हैं क्राउड 90% कपल्स है और सिर्फ 10% एक्चुल नेचर इंथ्यूजियास्ट आते हैं ओकला बर्ड सेंचुरी में एक ही लुकाउट टावर है जो हमेशा क्राउडिड रहती है ओकला बर्ड सेंचुरी विजिट करने का बेस्ट टाइम है दिसंबर से लेके फेबररी तक विंटर्स में और आप वाटर बोटल केरी करना ना भूलें क्योंकि यहाँ आपको अंदर कुछ भी नहीं मिलेगा बर्ड के अलावा अंदर काउ, बफेलो, डोग्स, नील गाए देखने को मिलेंगी ओकला बर्ड सेंचुरी में एंटर होते ही लेफ्ट साइड वाटर बोडी शुरू हो जाती है और राइट साइड में ट्रीज और जाडिया रहती है उपर एक हाई टेंशन वायर भी गुजर रही है जो करीब एक किलोमेटर तक चलती है और काफी आवाज भी करती है ओवरॉल प्लेस काफी सेफ है और अंदर आपको पेड़ ए रिक्षा भी मिलेगी तो इसे के साथ आप करिए इस वीडियो को एंजोई नैचरल साउंड्स के साथ करता है आप रहाद बाद पस्टाद कि प्रॉप्तार कि आप झाल बाल बाल प्राफ्स प्राफ्स लाट के लाट कर दो, साया पत्तुवर्णाल झाल झाल बुक टुक पस्टाइक पाल इने प्रोगा। तो ये था हमारा रिव्यू ओकला बर्ड सेंचुरी का उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी